Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ, मेरे प्यारे बच्चों। आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि all india quota की राउंड वाइज कट ऑफ क्या रह सकती है, इसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि री नीट की पॉसिबिलिटी क्या है। तो मैं आपको पहले वाले वीडियो में भी बता चुका हूँ कि अभी री नीट की पॉसिबिलिटी सिर्फ 20% बची हुई है, यानी कि 80% ऐसा लग रहा है कि अभी री नीट नहीं होगा और 20% ऐसा है कि रीनीट हो भी सकता है। तो ये 18 जुलाई के डिसीजन पर डिपेंड करेगा सुप्रीम कोर्ट के। तो ये जानकारी थी रीनीट के बारे में। अब हम पता कर लेते हैं कि seat इंक्रीजिंग के according category wise cut off क्या रह सकती है। तो मैं आपको यहाँ मार्क्स बताऊंगा और उसके अकॉर्डिंग आप अपना जो रैंक है वो डिसाइड कर ले, आपकी कितनी रैंक है उसके अकॉर्डिंग आपको ये कॉलेज मिल सकते हैं। तो first round में देखते हैं हम यूआर कैटेगरी में 661 यूआर कैटेगरी के कट ऑफ जा सकती है। ईडब्ल्यूएस की first round के लिए 658, ओबीसी के लिए first round के लिए 660, एससी के लिए first round के लिए 575 और एसटी के लिए 535। second राउंड की बात करें तो second राउंड में थोड़ा सा कट ऑफ डाउन जाती है। तो UR category 657 marks, EWS 654 marks, OBC 656 marks, SC 561 marks और एसटी 530 मार्क्स। थर्ड राउंड की बात करें तो थर्ड राउंड और second राउंड में ज्यादा अंतर नहीं रहता है कट ऑफ का। यूआर कैटेगरी के लिए 656, ईडब्ल्यूएस के लिए 653, ओबीसी के लिए 656, एससी के लिए 555, एसटी के लिए 518 कट ऑफ रह सकती है थर्ड राउंड में। अब स्ट्रे राउंड लास्ट राउंड होता है तो उसकी यूआर कैटेगरी के लिए 655, ईडब्ल्यूएस के लिए 652, ओबीसी के लिए 655, एससी के लिए 550 और एसटी के लिए 510 कट ऑफ रह सकती है stray vacancy round में। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है first round, second round, third round और स्ट्रे राउंड MCC के। बाकी जैसा ही अपडेट मिलेगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी तीन बुक अवेलेबल हैं। MCC की बुक भी है, state quota की बुक भी है और ayush वेटनरी की बुक भी है। जो all india quota की बुक है उसमें कैटेगरी वाइज कट ऑफ दे रखी है, जिससे आप अपने रैंक के अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि आपको कौन सी रैंक पर कौन सा कॉलेज मिल सकता है प्रीवियस ईयर के according. Round wise cut off दी गई है, college wise cut off bond दिया गया है, इसमें कौन सी कॉलेज में कितना बॉन्ड है, fees, सीट्स, registration प्रोसेस और रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानकारी दी गई है। इसमें चॉइस लिस्ट भी दी गई है 2024 के लिए आपको कैसे चॉइस फिल करना है। फ्लो चार्ट से समझाया गया है Counselling प्रोसेस के बारे में। ऐसे ही स्टेट की बुक में ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। ट्यूशन fees के बारे में।
कट ऑफ के बारे में और admission प्रोसेस के बारे में और डॉक्यूमेंट्स के बारे में। ऐसे ही ayush और वेटनरी की बुक में ये सारी चीजें अवेलेबल हैं। इनको आप हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप इसमें मोर पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। इसमें जिस भी बुक को डाउनलोड करना है उस पर आप क्लिक करके कर सकते हैं। इसमें आप हमारी वेबसाइट chopra education dot in से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। तो ये जानकारी थी एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में राउंड वाइज। मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।